अता इश्वर सुती प्रार्थनो पासन मंत्रहा एश्वर दयानिधे भवत करे पयाने नजपो पासना दिक कर्मना धर्मार्थ काम मोक्षानां सद्य सिधिर भवेन्णा देखिए हम जो भी काम करते हैं उसमें हमें सिध्धी प्राप्त करने के लिए मन की स्वच्छता बहुत जरूरी है मन मेला तो काम भी मेला इसलिए मन की शुद्धी के लिए इश्वर की प्रार्थना करे इश्वर की स्थुति करे और अपने जीवन में जो भी प्राप्ति हो उसका स्रेय इश्वर को दे इश्वर एक ऐसी संकल्पना है जो वास्तविक्ता में है और उसी से इस स्रिष्ठी का संचालन है जो शुरुवात में था आज है और कल भी रहेगा ऐसा नित्य ईश्वर ने स्रिष्ठी का निर्मान किया गया है इस स्रिष्ठी के साथ अगर हमें जीना है तो स्रिष्ठी के करता करविता की इस रचना को समझना होगा इसी के लिए हमारे शरीर और मन का शुद्ध रहना बहुत जरूरी है जब शरीर और मन शुद्धता के साथ काम करते हैं तभी मैल मुक्त मतलब दोश मुक्त कर्म हम संपन्न कर सकते हैं इसलिए श्रम करे और प्रार्थना भी करे प्रार्थना, मन, बुद्धी और शरीर को स्थिर रखने में सहयोग करेगी इसी के साथ हम सभी विनैशिल रहे, स्वस्त रहे, मस्त रहे लेकिन अस्तिवेस्ट बिलकुल मत रहे धन्यवाद